Hello friends, welcome to EduHub online classes. दोस्तों, आज इस वीडियो में आपसे vanrashak रिजल्ट के बारे में बात करूंगा। पांच गुना अभ्यर्थियों को पास किया जाएगा, इसके ऊपर भी अपडेट हम देखेंगे। तो आपकी कट ऑफ के ऊपर और आपकी जो कट ऑफ रहने वाली है उस पर भी आज हम डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है दोस्तों, आप सभी रिजल्ट का बहुत ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि आपका vanrashak का रिजल्ट कब आएगा। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि आपका जो एग्जाम है वो 11 दिसंबर 2022 को कंडक्ट करवाया गया था। अपडेट में ये है दोस्तों भरत बेनीवाल जी की तरफ से, और आप खुद भी ये बात समझ लो कि vanrashak का जो आपका रिजल्ट है, vanrashak का आपका रिजल्ट है वो ऑलमोस्ट प्रिपेयर हो चुका है, स्कैनिंग कंप्लीट हो चुकी है। आज या कल में ही आपके रिजल्ट जारी होने की पूरी संभावना है। ठीक है, बताया जा रहा था कि सीईटी कंप्लीट होते ही सीईटी का एग्जाम भी सक्सेसफुली कंप्लीट करवा लिया गया है। आज आपका जो है 10 जनवरी है, आज शाम तक आपके पास रिजल्ट जारी हो सकता है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं हरिप्रसाद शर्मा जी, उनसे मुलाकात की है। vanrashak भर्ती का परिणाम आज थोड़ी देर में या फिर कल तक जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद भरत बेनीवाल जी का एक और ट्वीट आया जिस पर उन्होंने कहा कि जो परिणाम आज और कल में जारी हो सकता था और होने वाला भी था, लेकिन जो है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड कोई कोर्ट केस पेंडिंग था जिसकी समीक्षा में आज बैठक हुई है। अब ध्यान से सुनना, 2 से 3 दिन का समय और लग सकता है या फिर परिणाम अगले वीक जारी हो सकता है। तो 2 से 3 दिन का समय की बात कही थी या फिर जो अगले वीक, तो यानी कि इस वीक में आपके परिणाम जारी होने की, vanrashak का जो रिजल्ट है वो इस वीक में जारी होने की पूरी संभावना जताई जा रही है, बताई जा रही है, और आपका जो vanrashak का रिजल्ट है इस वीक में आ जाएगा। साथ ही मैं अगर आपसे कट ऑफ की बात करूं तो 300 प्लस यानी 346 पदों में वृद्धि हुई है, जिससे क्या होगा कि आपकी कट ऑफ में भी आपको फर्क देखने को मिलेगा। 11 दिसंबर को बच्चों की उपस्थिति भी कम रही थी, क्योंकि एक बार पेपर लीक होने के बाद बच्चों में उतना मनोबल नहीं रहा, तो 11 दिसंबर को बच्चों की उपस्थिति कम रहने की वजह से भी कट ऑफ में आपको फर्क देखने को मिलेगा। अगर आप जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हैं और आप 58 से 65 मार्क्स तक लेकर आ रहे हैं तो आप अपने आप को सेफ जोन में फील कर सकते हैं, आप सेफ हैं। ठीक है, तो जल्द ही रिजल्ट आने वाला है दोस्तों। Best of luck, have a nice day, bye bye.